ममता बैनर जी पे आती हूँ, चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि BJP जो है, ये हिंदू मुसल्मान का खेल कर रहे हैं और उन्होंने का ओडियन्स को कहा कि आपकी प्रॉपटियां छिन जाएंगी, आपके बच्चों का एजूकेशन खतम हो जाएगा, आपको डिटेंशन कैम्प में भेज दिया जाएगा और डिटेंशन कैम्प अल्रेडी हैं, तो ये CAA के जरिये 15 से लेके 20 लाख लोगों की सिटिजन्शिप छीन ली जाएगी, देखे मैं ममता जी को करबद निविदन आपके इस कारेक्रम के माध्यम से करना चाहता हूँ, पुलिटिक्स करने के हजारों मंच है, प्लीज बंगलादेश से आए हुए बंगाली हिंदू का हीत मत करिये, आप खुद बंगाली हैं, बंगलादेश से जो बंगाली हिंदू आए हैं, इनको नागरिक्ता देने के लिए एक कानून है, ममता जी को मैं खुली चुनोती देता हूँ, इस कानून की धारा म वो बता दे सारवजनिक रूप से, वो खौप पैदा कर रही है, हिंदू और मुसल्मानों के बीच में विखवाद कराना चाहती है, अपनी वोट बेंक का कॉंसुल्डेशन करना चाहती है, ममता जी इसको मत रोकिये, करने जैसा काम है, गुस्पेट रोकिये, नहीं रोक रही देखिए इसके अधिकरूत आंकडे जब तक राज कॉपरेट न करें, ढूनना बहुत दिक्कत होती है, यूकि कलेक्टर के हाथ में पूरा मसने रही है, अगर वो दिन दूर नहीं है, कि वहाँ पर भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार आएगी, और हम इसको कडाई से रोक नहीं, मैं मानता हूँ कि अगर इसी प्रकार की पॉलिटिक्स सब करेंगे, इतने महतवपून राष्टिय सुरक्सा के मुद्दे के साथ एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर घुसपैट होने देंगे, जो सरनार्थ ही आया है, उनको नागरिक्ता देने का विरोध करेंगे तो जनता आपके साथ नहीं रहेगी, ममता जी को सरनार्थ ही और घुसपैट ही, दो सब्दक के बीच का अंतर ही मालूम नहीं है, या जान के नहीं कर रहें, अब मैं तो जो बोलती है वो सच मानता हूँ, इसलिए कह रहा हूँ, मालूम नहीं है, श्रेष्ट भारत पर खब